नमस्कार, स्वागत है आपका PM eVidya channel number आठ पर। मैं हूं देवेंद्र त्रिपाठी। आज का ये सत्र कक्षा आठ के विद्यार्थियों के लिए है और आज का विषय है इस सत्र का भूगोल, Social Science. Social Science के अंतर्गत हम भूगोल को समझने की कोशिश करेंगे। भूगोल की पुस्तक में, पाठ्य पुस्तक में, Social Science की पाठ्य पुस्तक का जो चैप्टर नंबर दो है उसमें दूसरा चैप्टर है, उसका जो विषय है, टॉपिक है भूमि, मृदा, जल और प्राकृतिक संसाधन तथा वन्य जीव संसाधन। इन सभी चीज़ों का महत्व क्या है, इन सभी चीज़ों के बारे में छात्रों को क्यों जानना ज़रूरी है और किस तरह से इनका महत्व हमसे जुड़ा हुआ है, इसी को समझने के लिए हमारे स्टूडियो में आज आमंत्रित विशेषज्ञ हैं डॉक्टर अबरार अहमद, जो कि दिल्ली गवर्नमेंट के government boys senior secondary school में भूगोल के लेक्चरर हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है स्टूडियो में।
हाँ, नमस्कार त्रिपाठी जी और सभी दर्शकों को का, को भी बहुत बहुत नमस्कार और स्वागत है आज के सत्र में।
जी जी कार्यक्रम में आगे बढ़ें और अपने छात्रों को आज के विषय के बारे में हमारे एक्सपर्ट जानकारी दें, उससे पहले कुछ महत्वपूर्ण सूचना है वो आपके साथ साझा करना चाहेंगे। We are proud that India assumed the G twenty presidency and will convene the G twenty Leaders Summit in 2023 in India. और and a nation deeply committed to democracy and multilateralism, India's G twenty presidency would be a watershed moment in her history as it seeks to play an important role by finding glo- pragmatic global solutions for the well-being of all, and in doing so manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam or the world is one family. और इस इंपॉर्टेंट सूचना के बाद हम आगे बढ़ते हैं, कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं। और जैसा कि शुरुआत में ही मैंने आपको बताया, आज का जो विषय है बहुत रोचक होने जा रहा है, क्योंकि जो सर हमारे साथ जुड़े हुए हैं बहुत महत्वपूर्ण जानकारी देंगे। और ये जो नई पुस्तक है, नई पुस्तक का जो ये पाठ तैयार किया गया है छात्रों के लिए, ये छात्र जानेंगे कैसे और जानेंगे तो समझेंगे कैसे, इसी विषय पर। तो सर, सबसे पहला प्रश्न मैं यही पूछना चाहूँगा आपसे कि इस अध्याय के बिंदु क्या हैं और इस अध्याय के पीछे अवधारणा क्या है, क्या सोच करके ये अध्याय तैयार किया गया है और इस अध्याय को पढ़ने के बाद छात्रों को क्या सीखने का अवसर मिलेगा?
जी जी देखिए त्रिपाठी जी, ये जो NCERT की जो हमारी पाठ्य पुस्तक है कक्षा आठ की और सामाजिक विज्ञान की संसाधन और विकास, इसका ये अध्याय दो भूमि, मृदा, जल, प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीव, इन संसाधनों को लेकर बनाया गया है।
जी।
जब हम इसकी बात करते हैं इस अध्याय की, तो इसमें आपके छः महत्वपूर्ण कंपोनेंट्स हैं, छः अवधारणाओं को लेकर यह लेसन बना है। इसमें सबसे पहली अवधारणा या सबसे बड़ी जो, जो इसका पॉइंट है, मुख्य बिंदु है, वो ये है कि भी संसार के विभिन्न भागों में जो लोगों का जीवन स्तर है, जो आर्थिक गतिविधियां हैं, उनमें भिन्नता पाई जाती है। इसके पीछे क्या रीज़न हो सकता है। दूसरी बात यह कि भूमि एक संसाधन के रूप में को स्पष्ट किया गया है, उस भूमि उपयोग क्या है, भू संसाधनों के क्या प्रकार होते हैं, संसाधनों का क्षरण कैसे होता है भूमि संसाधनों का, और इनका संरक्षण हम कैसे कर सकते हैं। तो
सर, सर आगे बढ़ें इससे पहले हम अपने छात्रों को, अपने व्यूअर्स को एक महत्वपूर्ण जानकारी दे दें कि अगर आज के इस कार्यक्रम के साथ आप जुड़ना चाहते हैं, जुड़ तो चुके ही हैं तभी आप हमसे हमें देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं। आप हमें DTH channel number आठ PMeVIDYA पर देख रहे हैं, साथ ही साथ हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं आप NCERT official पर। और अगर आपके मन में इस विषय से जुड़ा कुछ प्रश्न आता है, सर से आप पूछना चाहते हैं, तो आप सीधे चैट बॉक्स में जाकर लाइव हमें लिख सकते हैं, हम तुरंत उसका उत्तर देंगे। और साथ ही साथ आप हमें टेलीफोन नंबर, हमारा जो टेलीफोन नंबर है उस पर भी फ़ोन करके आप प्रश्न पूछ सकते हैं, double eight double zero double four zero double five nine. इसके अलावा ईमेल एड्रेस भी है जिस पर आप अपनी प्रतिक्रियाएं या क्वेरीज लिख सकते हैं, जो है D T H dot class eight at C I E T dot N I C dot I N. तो आगे बढ़ाते हैं और सर जिस मुद्दे का जिक्र कर रहे थे।
हाँ, जैसा कि आपने जो क्वेश्चन किया था वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, बड़ा रोचक क्वेश्चन है और छात्रों को जानना चाहिए कि इस अध्याय की रचना किन बिंदुओं को लेकर हुई है और क्या-क्या इसके मुख्य बिंदु हैं, अवधारणाएं क्या हैं, इस अध्याय के लर्निंग आउटकम्स क्या हैं, ये बात शायद आपने पूछी थी और बच्चों को जानना ज़रूरी है इसके लिए भी। तो मैंने आपको बताया था कि इस अध्याय का जो निर्माण हुआ है ये छः महत्वपूर्ण अवधारणाओं को लेकर हुआ है। पहली अवधारणा ये है कि संसार के विभिन्न भागों में जो लोगों के जीवन स्तर में, रहने के ढंग में, उनकी आर्थिक क्रियाओं में जो भिन्नता पाई जाती है वो क्यों है, उसके कारण क्या है। दूसरा जो इसमें महत्वपूर्ण बिंदु लिया गया है वो यह है कि भूमि को एक संसाधन के रूप में छात्रों को समझाने का प्रयास किया गया है <clears throat> और उसमें बताया गया कि भू संसाधनों के किस कितने प्रकार होते हैं, इनका कैसे डिग्रेडेशन या क्षरण होता है और इनको संरक्षण हम कैसे कर सकते हैं। तीसरा जो इसमें महत्वपूर्ण बिंदु है वो मृदा संसाधन है, जो हमारे मतलब भरण पोषण का आधार होती है। मृदा संस मृदा का अर्थ क्या है, मृदा की क्या प्रोफाइल है, उसका परिच्छेदिका क्या होती है, मृदा का निर्माण कैसे होता है, कौन कौन से कारण हैं जो मृदा निर्माण को प्रभावित करते हैं और इसको का हम निम्नीकरण और क्षरण को कैसे हम इसे रोक सकते हैं। तो ये सारे पॉइंट इसमें तीसरे बिंदु में कवर किए गए हैं। चौथा जो है जल संसाधन, जो बहुत ही महत्वपूर्ण संसाधन है और ये हमें और हमारे जो आने वाले लोग, जो अगली पीढ़ी है, उसके लिए भी इसके बारे में सोचना और समझना बहुत आवश्यक है। इसकी उपलब्धता, इसकी समस्याएं, उनको संरक्षित करने के उपायों पर इसमें चर्चा की गई है। फिर प्राकृतिक वनस्पति, उसका वर्गीकरण, उसका क्षरण और उसके संरक्षण की बात की गई है। और अंत में जो इसका छठा बिंदु है वो वन्य जीवन क्या है, किस किस तरह से संसार में उसका वितरण है और कैसे हम उससे जुड़ी हुई समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और हम एक तरीके से कहें तो हमारी लाइफ से जुड़ा हुआ है और इसको जानना समझना हर विद्यार्थी के लिए आवश्यक है। जब हमने इस लेसन को बनाया है तो हमने कुछ अपेक्षाएँ रखी थी कि इस लेसन को पढ़ने के बाद जो हमारे छात्र हैं वो वो हमसे क्या उससे इससे क्या समझ पाएंगे, क्या सीख पाएंगे। तो उनको लर्निंग आउटकम्स के रूप में इस अध्याय का रखा गया है। पहला लर्निंग आउटकम्स इसमें यह है कि भाई संसाधनों की उपलब्धता में भिन्नता का विश्लेषण करेंगे छात्र और विभिन्न भागों में जो जीवन स्तर में जो भिन्नता पाई जाती है, लोगों के जो जीवन स्तर का अलग अलग है, उनको समझने का प्रयास करेंगे कि इसके पीछे कारण क्या है या संसाधनों की उपलब्धता का इससे संबंध क्या है। दूसरा लर्निंग आउटकम्स ये है कि भाई उस भू संसाधन क्या हैं, इनके प्रकार और इनके संरक्षण और इनके महत्व क्या विश्लेषण कर कर सकेंगे छात्र इस अध्याय को समझने के बाद। मृदा क्या है, मृदा का निर्माण, मृदा का निम्नीकरण और मृदा के संरक्षण की के उपायों की पहचान छात्रों को हो जाएगी। ये हम आशा कर रहे हैं कि इस तरह से छात्र को इस लेसन को पढ़ने के बाद छात्र इतना अवश्य जरूर सीख जाएंगे। और जल संसाधनों की उपलब्धता, उनके संरक्षण की आवश्यकता क्यों है, इनके क्या क्या उपाय हो सकते हैं, ये एक हमारा लर्निंग आउटकम्स है बच्चों को समझने के लिए। इतनी उम्मीद की जाती है कि इस अध्याय को पढ़ने के बाद छात्रों में जागरूकता उत्पन्न जरूर होगी। वन्य जीवन का वितरण, उनका संरक्षण और उनका विश्लेषण विश्लेषण करके उनके प्रति जागरूकता की भावना छात्रों में पैदा होगी। और प्राकृतिक वनस्पति का वितरण, उसके विनाश के कारण, उनका संरक्षण, इसकी समझ छात्रों में विकसित हो जाएगी। तो ये इन लर्निंग आउटकम्स को लेकर ये हमारा लेसन बना है। तो छः मुख्य बिंदु हैं और छः सात ही हमारे इसके लर्निंग आउटकम्स लेकर ये लेसन तैयार किया गया है।
तो बहुत अच्छे अच्छे टॉपिक कवर किए गए हैं इस अध्याय में, chapter number two social science का, और इस टॉपिक पर बात कर रहे हैं हमारे आज के एक्सपर्ट जो कि लेक्चरर हैं ज्योग्राफी के। और अगला प्रश्न हम पूछते हैं कि सर, आर्थिक गतिविधियां किस तरह से इन सारे मुद्दों से जुड़ी हुई हैं? अगर हम दुनिया के अलग अलग हिस्सों की बात करें तो कैसे हम आर्थिक गतिविधियों को इन मुद्दों से, जिसमें मृदा है, भूमि है, जल संसाधन है, प्राकृतिक संसाधन है, इनको कैसे हम जोड़कर देख सकते हैं?
जी। जी जी।
क्योंकि अलग अलग जगहों पर प्राकृतिक संसाधनों की अलग अलग कह सकते हैं उसकी मात्रा अलग होती है, अलग अलग तरह के प्राकृतिक संसाधन होते हैं और वो निश्चित तौर पर लोगों को आर्थिक रूप से प्रभावित करते हैं।
जी जी बिल्कुल। जी बिल्कुल, देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है।
जी।
इस लेसन की शुरुआत में दो दो केस स्टडी ली गई हैं, दो कहानियाँ सी ली गई हैं आठवीं क्लास के स्तर पर। एक मम्बा की कहानी है जो अफ्रीका में तंजानिया के एक छोटे से गांव में रहती है। तो वो अपने माता पिता के साथ और अपने भाई बहनों के साथ वहाँ रहती है। पानी लाने के लिए उसे बहुत बहुत सुबह सुबह उठना पड़ता है और काफ़ी दूर उसको पानी लेने जाना पड़ता है मम्बा को, और उसमें कई घंटे का टाइम उसका लगता है, जिसमें मम्बा की कहानी और एक पीटर की कहानी लेकर इस अध्याय के की शुरुआत की गई है। जो क्वेश्चन आपसे जुड़ा हुआ है कि इनके लिए रहन सहन में अंतर क्यों है, संसाधनों की उपलब्धता किस प्रकार प्रभावित करती है, तो इसी बात को ध्यान में रखकर तो मम्मा एक अफ्रीका में तंजानिया के एक छोटे से गांव में रहती है और अपने परिवार के साथ वो रहती है। उसे बहुत अर्ली मॉर्निंग सुबह सुबह उठना पड़ता है पानी लाने के लिए और बहुत दूर जाना पड़ता है पानी लाने के लिए। कुछ घंटों बाद वो घर लौटती है। घर में आकर वो अपनी माँ के जो घरेलू काम उनमें हाथ बढ़ाती है और अपने भाइयों की जो भेड़ बकरियों का जो पालन उनके यहाँ होता है उसमें उन, उनकी देखभाल में मदद करती है। पूरा परिवार उनका एक झोंपड़ी में रहता है, छोटी सी झोंपड़ी चट्टानी भूमि पर बनी हुई है और उसके आसपास ही कुछ भूमि है जिसमें तो बड़े कठिन परिश्रम करके इनके मम्बा के पिता कुछ मक्का और कुछ सेम वगैरह उगा लेते हैं और इतने कठिन परिश्रम के बाद भी इनका परिवार जो है भरण पोषण का लिए पर्याप्त भोजन उपलब्ध नहीं करा पाता। इस तरह का जीवन एक मम्बा का तंजानिया के एक गांव में दर्शाया गया। दूसरी जो कहानी ली गई है वो पीटर की कहानी ली गई है जो जो न्यूजीलैंड में रहता है। न्यूजीलैंड के जो एक भेड़ पालन का जो प्रदेश है मध्यवर्ती भाग में, उसमें रहता है और उसका जो परिवार है पीटर का वो ऊन प्रक्रमण का कार्य करता है और उस अपने जो जो भी उसके प्रोडक्ट बनते हैं उनको अंतर्राष्ट्रीय बाजार में लोग बेचते हैं। भेड़ों का जो बाड़ा है वो उनका काफ़ी दूर एक पहाड़ी पर थोड़ा सा दूरी पर बना हुआ है और वो बिल्कुल आधुनिक सुविधाओं से लैस है और एक विस्तृत घास के मैदान पर वो बना हुआ है। ये लोग आधुनिक टेक्नोलॉजी का प्रयोग करके वैज्ञानिक विधियों से अपने बाड़े के और अपने कारखाने का जो है प्रबंधन करते हैं और उसके जो उत्पाद हैं उनको अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बेचकर खूब धन कमाते हैं और इनका परिवार कुछ जैविक कृषि भी करता है जिसमें फल और सब्जियां भी ये उगा लेते हैं। तो इनके रहन सहन में और पीटर के रहन सहन में और मम्बा के रहन सहन में बहुत अंतर है। जब हम इन दोनों के जीवन की तुलना करते हैं तो बहुत सारी बातें हमारे सामने निकल के आती हैं। दोनों संसार के दो अलग अलग स्थानों पर रहते हैं, एक तंजानिया में है, अफ्रीका में है और एक न्यूजीलैंड में है। दो दोनों के जीवन व्यतीत करने का जो ढंग है बिल्कुल अलग अलग है, दोनों में अंतर है। वो एक बिल्कुल प्रारंभिक प्राथमिक व्यवसायों से जुड़ी हुई आर्थिक क्रियाओं में लगे हुए हैं और अपना बड़ी कठिनाई से अपने जीवन का पालन करते हैं। और दूसरा जो पीटर का जो परिवार है वो बहुत ही हाई टेक्नोलॉजी से बने हुए एक फार्म का का प्रबंधन करता है और अपना जीवन यापन करता है। जीवन स्तर में अंतर है। अब इसके पीछे कारण जो है, सबसे पहला कारण यह है कि वहाँ दोनों स्थानों के धरातलीय बनावट में या जो भू संसाधन है उसकी प्रकृति में ही अंतर पाया जाता है। दूसरी जो है ये कि वहाँ की जो मृदा है उसकी उपजाऊ क्षमता में दोनों की में अंतर पाया जाता है। तीसरा है जो वहाँ वाटर रिसोर्स हैं या जल संसाधन है उन उनमें भिन्नता है, जलवायु की भिन्नता है, वनस्पति और वन्य जीवन की भिन्नता है और सबसे बड़ा जो अंतर इनमें दोनों में कर रहा है वो वहाँ का टेक्नोलॉजी या प्रौद्योगिकी स्तर है। तो ये कुछ कारण हैं जिन्होंने दोनों के जीवन स्तर में भिन्नता पैदा की है और इसके अंत कारण ही दोनों ये संसार के विभिन्न भागों में हम कह सकते हैं कि लोगों के आर्थिक जीवन में और जीवन स्तर में अंतर पाया जाता है।
ये बहुत इंपॉर्टेंट बात आपने कही और जो जिन बिंदुओं को आपने तुलनात्मक रूप में अफ्रीका और न्यूजीलैंड के दो अलग अलग जगहों को आपने दिखाया, उसमें एक ही चीज़ ऐसी थी जो मानव निर्मित है, जिसमें जो प्रौद्योगिकी है, बाकी सारी चीज़ें जिसका आपने जिक्र किया उसमें सब प्राकृतिक थी और यही प्राकृतिक संसाधन, यही प्राकृतिक पक्ष आज के इस विषय से संबंधित हैं।
जी हाँ, प्राकृतिक संसाधन जी।
तो अगला सवाल अगर हम पूछें कि जो भू संसाधन है जिसका जिक्र इस पाठ में काफ़ी बड़े पैमाने पर किया गया है, व्यापक पैमाने पर, तो भू संसाधन को किस तरह से बच्चों को समझना चाहिए, क्या है भू संसाधन और क्यों है वो इम्पोर्टेंट लोगों के लिए जानना।
जी जी। हाँ। हाँ देखिए, इस अध्याय का पहला पॉइंट ये है भू संसाधन।
जी।
तो पहले हम इसे समझ लेते हैं भू संसाधन होता क्या है। देखिए, संसाधन को जब हम बता रहे थे, संसाधनों की जो पिछली कक्षा में हमने बात की संसाधन क्या है, तो कोई भी प्रकृति द्वारा दी हुई ऐसी वस्तु जो हमारे किसी आवश्यकता को पूरा करती है वो संसाधन है। और जितने भी प्राकृतिक संसाधन में सबसे महत्वपूर्ण जो संसाधन है वो भू संसाधन है। भू संसाधन का मतलब धरातल पर जो भी धरती के ऊपर पृष्ठ पर जो पाया जाता है उसको हम भू संसाधन कहते हैं। जब हम भू संसाधन की बात करते हैं तो धरातल की ऊपरी सतह, इस पर जो भी पर्वत, पठार, मैदान, हमारा धरातल का जो भी स्वरूप पाया जाता है वो इसके अंतर्गत आता है। इससे जुड़ा हुआ जो वायुमंडल है वो भी इससे जुड़ा हुआ है और उसके जो अंदर खनिज पदार्थ वगैरह मिलते हैं वो भी सब इसमें शामिल हो जाते हैं। तो भू संसाधन में बेसिकली हम पृथ्वी की ऊपरी सतह पर जो हमारे स्थल रूप पाए जाते हैं, जो प्रकृति ने हमें दिया है, चाहे वो पर्वतों के रूप में, पठारों के रूप में, मैदानों के रूप में, और वो हमारे सब काम आ रहे हैं, तो ये ये भू संसाधन कहलाता है। भू संसाधन इंपॉर्टेंट क्यों है? इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि ये हमारा रंगमंच है। हम इस अपना जीवन इस भूमि पर ही व्यतीत करते हैं और जितनी भी हमारी आर्थिक क्रियाएं हैं या सांस्कृतिक क्रियाएं हैं या राजनीतिक क्रियाएं, जो भी क्रियाओं का स्वरूप हमारा धरातल है वो इस भूमि पर ही होता है, धरातल पर ही होता है। हम चारों तरफ हमने देखते हैं कि धरातल के बहुत सारे स्वरूप हमें दिखाई देते हैं और हम इसको विभिन्न रूपों में उपयोग करते हैं। कहीं कहीं पर हमें पर्वत दिखाई देंगे, कहीं पठार दिखाई देंगे, कहीं मैदान दिखाई देंगे और इनका हमारे जीवन में अलग अलग महत्व है। इनका प्रयोग भी हम अलग अलग करते हैं। कहीं हमने कारखाने बना रखे हैं, कहीं हमने गांव बसा रखे हैं, कहीं हमने पार्क बना रखे हैं, कहीं हमारी यूनिवर्सिटीज खड़ी हुई हैं, कहीं डैम बना दिए हैं। तो इनका विभिन्न रूपों में भी हम इस्तेमाल कर रहे हैं। कहीं चारागाह भूमि छोड़ रखी है, कहीं वन छोड़ रखे हैं। तो ये भू संसाधन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जितने भी प्राकृतिक संसाधन हैं, चाहे वो प्राकृतिक वनस्पति हो, वन्य जीवन हो या जो भी है, वो सब कुछ इसी पर विकसित होता है। तो हमारी सारी जो आर्थिक क्रियाओं का रंगमंच है वो भू संसाधन है। ये इसकी महत्ता है। और दूसरी बात यह है कि इसकी उपलब्धता, भू संसाधनों की उपलब्धता जो है, ये इसकी जो विशेषताएं उपलब्धता की, ये सब जगह एक जैसी नहीं है। भू संसाधनों को जब हम देखेंगे तो सबसे इसकी तीन विशेषताएं इसको संसार के विभिन्न भागों में जो पाई जाती हैं उसको बिल्कुल इसकी महत्ता को स्पष्ट कर देती हैं। सबसे पहली विशेषता भूमि संसाधनों की ये है कि ये सब जगह एक जैसी नहीं है। भू संसाधन जो प्रकृति ने हमें दिए हैं सब जगह एक जैसे नहीं है। कहीं पर पर्वत हैं, कहीं पर पठार हैं, कहीं मैदान, कहीं मरुस्थल, कहीं द्वीप समूह, कहीं झील, तो इस तरह से पाए जाते हैं। तो ये सबको सब जगह से उपलब्ध नहीं है। हम भाग्यशाली हैं, भारत में रहते हैं और भारत में प्रकृति ने भू संसाधन के रूप में वो लगभग लगभग सारी चीज़ें हमें प्रदान की हैं जो पृथ्वी पर प्रकृति ने उपलब्ध कराई हैं। हमारे पास पर्वत भी हैं, पठार भी हैं, मैदान भी हैं, मरुस्थल भी है, हमारे पास समुद्र भी है, झीलें भी हैं, नदियाँ भी हैं। तो ऐसी ऐसी खूबसूरत दुनिया संसार में प्रकृति ने सबको नहीं दी है। कुछ देश ऐसे हैं जिनमें कोई एक स्थल रूप ज़्यादा है, किसी में कुछ ज़्यादा है, कहीं पर खेती की भूमि कम है, कहीं पर ज़्यादा है, तो ये एक जैसे रूप में उपलब्ध नहीं है। दूसरी सबसे बड़ी विशेषता यह है कि भी केवल और केवल भूपृष्ठ के 30% भाग पर ही ये संसाधनों के रूप में उपलब्ध है और इसमें वृद्धि होना ना के बराबर है, क्योंकि जो हमें प्रकृति ने दिया है भू संसाधन के रूप में, इसमें अब आगे कोई वृद्धि होने की संभावना नहीं है। तन थोड़ा बहुत जो परिवर्तन हो जा होता है वो हजारों लाखों वर्षों में जाकर पृथ्वी के सतह पर हो पाता है। तीसरी बात यह है कि पिछले सौ वर्षों में जो जनसंख्या की लगातार वृद्धि हुई है उसने इसकी उपलब्धता को और सीमित बना दिया है। भूमि की मांग दिनों दिन बढ़ती जा रही है और इसके विविध उपयोग होते हैं, तो इसलिए भूमि की जो उपलब्धता है, भू संसाधन की महत्ता और उपलब्धता ये इसको सीमित बना दिया है। तो ये भू संसाधनों का महत्व है हमारे लिए।
जी, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात आपने कही कि भूमि की जो उपलब्धता है वो पूरे संसार में, पूरे विश्व में सीमित है और इसमें बढ़ोतरी कभी नहीं होगी, लेकिन बढ़ती हुई जनसंख्या और इसका अतिशय दोहन निश्चित तौर पर आने वाले समय में चुनौतियाँ पैदा कर सकता है अगर इस पर संरक्षण पर ध्यान नहीं दिया गया।
हाँ
तो भू संरक्षण, भू संसाधन संसाधन जो है वो उसका संरक्षण कितना ज़रूरी है और किस तरह से हम इसके संरक्षण पर काम कर सकते हैं?
जी हाँ, देखिए ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है इस लेसन का जो उद्देश्य है वो यही है। इसमें सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि भी भूमि का हम उपयोग कैसे कर रहे हैं। तो भूमि हम किसी एक रूप में हम उपयोग नहीं करते, ये कृषि में इस्तेमाल हो रही है, बहुत सारी भूमि पर के बहुत बड़े भाग पर हम खेती करते हैं। इस इसी तरह से ये वनों के अंतर्गत है, लगभग संसार की बत्तीस प्रतिशत जो भूमि है उसको वनों के अंतर्गत पाई जाती है। ऐसी कहीं खनन हो रहा है, कहीं सड़कें बनी हुई हैं, कहीं उद्योगों की स्थापना है। तो ये भूमि का जब हम अलग अलग जिस तरह से उपयोग करते हैं तो वो भूमि उपयोग कहलाता है। इससे जुड़ी हुई दूसरी बात यह है कि भी प्रत्येक देश का जो एक राजस्व विभाग होता है वो हर देश में अपने अपने आंकड़े रखता है कि भी मेरे यहाँ भूमि का उपयोग हम किस किस तरह से कर रहे हैं। तो हम बच्चों को एक बात जानने की होती है कि भूमि उपयोग क्या होता है। भूमि उपयोग हम धरातल के भूमि के उपयोग को कहते हैं, किस किस रूप में हम इसे कर, कर रहे हैं, तो ये भूमि उपयोग कहलाता है। हम भारत के भूमि उपयोग को देखकर इसकी तुलना कर सकते हैं कि ये जो डायग्राम आपको दिखाया जा रहा है ये भारत के भूमि उपयोग का दिखाया जा रहा है। इसमें बिल्कुल अलग अलग दिखाया गया दो हज़ार उन्नीस सौ पचास इक्यावन में भारत का भूमि का उपयोग किस प्रकार था और दो हज़ार चौदह पंद्रह में किस प्रकार है। तो वनों के अंतर्गत भूमि दिखाई गई है, गैर कृषि कार्यों में भूमि दिखाई गई है, उसके बाद में बंजर और व्यर्थ भूमि दिखाई गई है, स्थायी चारागाह के रूप में दिखाया गया है, फसलों और वृक्षों के अंतर्गत जो बाग बगीचों में जो हमारी ज़मीन है वो कितनी है, कृषि योग्य व्यर्थ भूमि जो पड़ी हुई है वो कितनी है, बंजर कितनी है और निबल बोया गया क्षेत्र कितना है जिस पर हमारी खेती हो रही है। तो इस तरह से जब हम भूमि को देखते हैं अलग अलग भागों में, तो ये भूमि उपयोग कहलाता है। इसके साथ साथ ही यहीं से इस भूमि उपयोग को प्रभावित करने वाले बहुत सारे कारण होते हैं। कुछ भौतिक कारण हैं भूमि उपयोग को प्रभावित करने वाले, कुछ मानवीय कारण हैं। भौतिक कारणों में भूआकृति है, जलवायु है, मृदा के प्रकार हैं, खनिजों की उपलब्धता है, जो ये भूमि उपयोग को प्रभावित करते हैं। मानवीय कारकों में जनसंख्या है, प्रौद्योगिकी क्षमता है, सांस्कृतिक संस्थाएँ हैं, सामाजिक परंपराएँ हैं। तो ये सारे कारण किसी भी देश के किसी भी क्षेत्र के भूमि उपयोग को प्रभावित करते हैं और यहीं से इसके उपयोग से ही इसमें समय के अनुसार परिवर्तन होता रहता है। आप चित्र में देख सकते हैं कि पहले गांव हैं, बिल्कुल छोटी-छोटी झोंपड़ियां हैं, लोग खेती कर रहे हैं। उसके बाद में कुछ समय बाद में उसमें बस्तियां बसने लगती हैं और वो भूमि धीरे धीरे जो है दूसरी उसमें एक शहरीकरण सा होने लगता है और कृषि योग्य भूमि जिस पर खेती हो रही थी वो मकानों के अंतर्गत आ गई है और धीरे धीरे उस पर एक बहुत बड़ा विशाल शहर बस गया है। तो ये भूमि उपयोग में भी समय के अनुसार परिवर्तन होता रहता है और यहीं से भूमि संसाधन के जो डिग्रेडेशन है या इसका जो चरण है उसकी शुरुआत हो जाती है। हम अपनी आर्थिक क्रियाओं की वजह से इसकी सीमितता को और सीमित कर देते हैं, इसके इस, इसका डिग्रेडेशन करके, इसको का जो है गलत इस्तेमाल करके, और जिसके संरक्षण की बहुत आवश्यकता है। तो इसमें हमें इसको संरक्षित करना है, इसको बचाना है, ताकि हम भी इसका उपयोग करते रहें और आने वाले जो पीढ़ी हमारी वो भी इसका इस्तेमाल करती रहें।
तो अब इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और जैसा कि डॉक्टर साहब ने बताया कि भूमि का क्षरण अगर हम नहीं रोकते हैं, यानी कि जो परिवर्तन हो रहा है, तो निश्चित तौर पर चैलेंजेस बढ़ने वाले हैं। तो और भूमि के प्रकार क्या होते हैं, अब हम अपने छात्रों को इस माध्यम से, इस सब जो टॉपिक है आज के और इसके माध्यम से सर आप बताएं।
हाँ, देखिए, भू संसाधनों के प्रकार की बात होती है, बहुत ज़रूरी समझना है। भू संसाधनों को हम दो ही भागों में बांटते हैं। एक तो है निजी संसाधन, निजी भूमि या निजी संपत्ति हम कह सकते हैं। जैसे किसान का अपना खेत है या उसने कहीं कारखाना लगा रखा है या उसने अपना मकान बना रखा, वो जो भूमि है उसके अपने निजी स्वामित्व में है, उसका वो मालिक खुद है, उसके डिसीजन जो है वो खुद लेता है। तो ये भू संसाधन का एक प्रकार है निजी भूमि। दूसरा है साझा संपत्ति संसाधन। साझा संपत्ति संसाधन एक ऐसी टर्म्स है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है उन लोगों के लिए जो गरीब हैं, जो समाज के पिछड़े हुए तबके के लोग हैं और गांव में जो रहते हैं उनके लिए विशेषकर इसका बड़ा महत्व होता है। साझा संपत्ति संसाधन हम उस संसाधन को कहते हैं कि जिस पर समुदाय का हक होता है। जैसे गांव में पंचायती ज़मीन जिसको हम कहते हैं छोड़ी हुई होती है, उस पर चरागाह के रूप में इस्तेमाल कर रहे हैं या शमशान भूमि के रूप में उसका इस्तेमाल कर रहे हैं, या उस पर के इस्तेमाल का अधिकार समाज के लोगों को होता है, समुदाय के लोगों को होता है। तो भू संसाधनों को हम दो ही भागों में बांटते हैं, निजी भू संसाधन और साझा संपत्ति संसाधन। तो साझा संपत्ति संसाधन ये समाज के गरीब और पिछड़े और जो वर्ग हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और आजकल इन्हीं के इन्हीं की समाप्ति ज़्यादा होती जा रही है क्योंकि ये शिकार हैं अवैध कब्जों के, और दूसरी बात है इनके साथ जो जो बहुत सारी ऐसी चीज़ें देखने को मिली हैं समाज में कि जो ये धीरे धीरे ये कम होते जा रहे हैं।
जी, तो ये तो रही बातें भूमि की, और अब हम बात कर लेते हैं मृदा की, जो कि अगला महत्वपूर्ण बिंदु है, अगला महत्वपूर्ण टॉपिक है। मृदा क्या है, मृदा के प्रकार क्या होते हैं, मृदा का संरक्षण क्यों ज़रूरी है, मृदा एक संसाधन क्यों है, इस पर प्रकाश डालेंगे डॉक्टर साहब।
जी देखिए, ये इसका दूसरा बिंदु है इस अध्याय का, मृदा क्या है। तो मृदा के संसाधनों की जब हम बात करते हैं तो मृदा संसाधन में सबसे पहली बात यह कि मृदा होती क्या है। तो धरातल की जो ऊपरी परत है, पतली परत जो ढीली और महीन कणों वाली जो बनी हुई है, वो मृदा कहलाती है। और इसमें सबसे बड़ी विशेषता यह है कि धरातल पर उसमें पेड़ पौधे और वनस्पति उगाने की जो क्षमता जिस परत में है वो मृदा कहलाती है। यही फसलों को भी उगाते हैं और धरातल पर जीवों के, मनुष्य के पोषण का जो आधार है वो मृदा है। मृदा निर्माण की जब हम बात करते हैं तो मृदा निर्माण में पहले जो जहाँ की जो मूल चट्टान है उसका क्षरण होता है, उसका चूर्ण तैयार होता है, वो प्राकृतिक कारण उसको अपक्षय और अपरदन के कारण उसको उस एक मलबे में बदल देते हैं। फिर उसमें जैविक पदार्थ या जिसको हम ह्यूमस कहते हैं उसका वो मिलता है और धीरे धीरे उसके जो महीन कण और वो विकसित होते हैं उनमें नमी और वायु भर जाती है और इस प्रकार विभिन्न प्रकार के खनिज और जैव तत्व मिलकर इसका ये मृदा का निर्माण होता है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट परत है। कहीं कहीं ये परत एक मीटर से भी ज़्यादा मोटी हो सकती है, कहीं कुछ सेंटीमीटर की, कुछ इंच की हो सकती है। और ये वनस्पति का आधार है, फसलों का आधार है और पूरा जीव जगत जो है वो इस मृदा संसाधन पर ही टिका हुआ है। इसके डेवलप होने में ये एक दिन में डेवलप नहीं होती, एक दिन में विकसित नहीं होती, लाखों वर्ष इसके बनने में मृदा के लग जाते हैं। तो ये भी महत्वपूर्ण संसाधन है और धरातल पर भरण का ये आधार है। चित्र में आप देख रहे होंगे कि मृदा की जो पतली सी परत है ये किस तरह से बनी हुई है और कैसे इसकी होती है। दूसरी बात ये,
और धीरे जी, धीरे धीरे हम सत्र के आखिरी चरण में पहुंच रहे हैं और आप बहुत इंपॉर्टेंट जानकारियां दे रहे हैं हमारे छात्रों को, हमारे दर्शकों को। तो अब हम ये जान लेते हैं कि मृदा का संरक्षण किस प्रकार से किया जा सकता है, क्योंकि लाखों वर्षों में जो मृदा हमारे सामने मौजूद है और उसका अपक्षय हो या उसका क्षरण हो या वो खराब होने लगे तो उस मृदा को किस तरह से हम संरक्षित कर सकते हैं, आखिर में हम ये जान लेते हैं।
देखिए, मृदा के संरक्षण की जहाँ तक बात है, मृदा का संरक्षण इसके उपयोग में ही निर्भर करता है, इसके निम्नीकरण में।
जी।
मृदा को हम किस किस तरह से इसको ख़राब कर रहे हैं। पहले आप देख रहे होंगे चित्र में कि भी इसमें जहाँ आप हमारा कारखानों से, फैक्ट्रियों से निकला हुआ पानी भरा हुआ है तो वो उसको ख़राब कर रहा है, कूड़ा कचरा पड़ा हुआ है वो मिट्टी को ख़राब कर रहा है, हमारे जो पशु चर चराई है नियंत्रित वो उसको ख़राब कर रही है, पेड़ हमने काट दिए हैं उससे हमारी मृदा ख़राब हो रही है, किसान जो आजकल जो आधुनिक खेती के जरिए उर्वरक पेस्टिसाइड्स यूज़ कर रहे हैं इससे हमारी मिट्टी ख़राब हो रही है। तो जहाँ तक संरक्षण का सवाल है मृदा का, संरक्षण के बहुत सारे उपाय हम मृदा के कर सकते हैं। जैसे आपकी इस अध्याय में दिए भी गए हैं। माल्च बनाना, माल्च कहते हैं कि पट्टी सी बना देते हैं मृदा को रोकने के लिए। सीढ़ीदार खेत बना के हम मृदा के संरक्षण को रोक सकते हैं। समोच रेखित जुताई कर भी एक तरीका मृदा के संरक्षण का हो सकता है। ऐसी रक्षक मेखला बनाना, अनियंत्रित पशु चराई को रोकना, वृक्षारोपण करना, कारखानों और उद्योगों से निकलने वाले जो रासायनिक पदार्थ पदार्थ हैं इनका को उपचार करके छोड़ना, और इसी तरह से निर्माण कार्यों के अंतर्गत जो हम अनुपजाऊ भूमि का प्रयोग करके भी हम मृदा के संरक्षण को रोक सकते हैं। और इसके लिए लोगों को अवेयरनेस की ज़रूरत है। अगर हमने समय रहते इस मृदा का संरक्षण नहीं किया तो हमारे जो जीवन जीने का आधार है वही धीरे धीरे समाप्त हो जाएगा।
बिल्कुल, बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी आपने दी, बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दी आपने। और आपने जैसा कि कहा कि जो ऊपरी परत परत है भूमि की वो है मृदा, और वही जीवन का आधार है, जीवन का भरण पोषण का आधार है। और प्राकृतिक संसाधन जो हमारे सामने दिखाई देते हैं, खासतौर पर वनस्पतियां जो दिखाई देती हैं, उनके विकास का मूल आधार वही है। डॉक्टर साहब, ये महत्वपूर्ण जानकारी हमारे छात्रों को आपने दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और हम आशा करते हैं कि जो हमारे छात्र इस कार्यक्रम से जुड़े हुए हैं, जो जिन्होंने इस पाठ को पढ़ा होगा, नहीं भी पढ़ा होगा, तो उनमें इंटरेस्ट पैदा होगा इस इस जानकारी को समझने के बाद और रुचि पैदा होगी।
जी।
आप उस पाठ को दोबारा पढ़ें और इस वीडियो को फिर से आप चाहें तो देख सकते हैं हमारे YouTube channel NCERT official पर। और लगातार आप जुड़े रहिए PMeVIDYA चैनल पर। और आज का टॉपिक था, जैसा कि मैंने हमने शुरू में ही बताया था, भूमि, जल, मृदा और वन्यजीव संसाधन, प्राकृतिक संसाधन। आज का ये सेशन, आज का ये सत्र यहीं संपन्न होता है। लेकिन अपने छात्रों को मैं बता दूं कि 2023-24 सत्र के लिए अगर आप पाठ्य पुस्तकें अब तक नहीं ले पाए हैं तो उसके लिए अलग-अलग माध्यम उपलब्ध हैं आपके सामने, जिसमें सॉफ्ट कॉपी अगर आप लेना चाहते हैं तो डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ वर्जन तमाम प्लेटफॉर्म से, जिसमें ई विद्या है और पाठशाला है, NCERT है, दोनों के इन तीनों प्लेटफॉर्म के मोबाइल ऐप या फिर वेबसाइट से N C E R T dot N I C dot I N पर भी आप लॉग ऑन कर सकते हैं। और साथ ही साथ हमारे अलग-अलग जगहों पर काउंटर भी उप-, उपलब्ध हैं, जिसमें दिल्ली, अहमदाबाद, बेंगलुरु, कोलकाता, गुवाहाटी, इन जगहों से आप ख़रीद सकते हैं पुस्तकें जाकर काउंटर से। और ये काउंटर सुबह साढ़े नौ बजे से शाम छः बजे तक हर दिन खुले रहेंगे, चाहे वो शनिवार का दिन हो या इतवार का या छुट्टी का दिन हो। और इसकी जानकारी आपको कहाँ से मिलेगी कि उसका पता कहाँ है, ये आप N C E R T dot N I C dot I N पर जाकर के देख सकते हैं। और साथ ही साथ आप ऑनलाइन भी बुक कर सकते हैं NCERT की वेबसाइट के माध्यम से ही। तो अनुमति दीजिए आज के सत्र को यहीं समाप्त करने की, लेकिन आप बने रहिए PM eVidya चैनल के साथ। धन्यवाद, नमस्कार।